हेलो फ्रेंड्स, welcome to my channel simple creation by Anita Singh. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी डोरी बनाना। डोरी बनाने के लिए हमें oreb patti चाहिए होती है, तो इसके लिए मैंने ये स्क्वायर पीस का कपड़ा काट रखा है। इसकी चौड़ाई और लंबाई दोनों बराबर है। इसकी लंबाई साढ़े अट्ठारह और चौड़ाई साढ़े अट्ठारह मैंने ये काट रखी है। तो इस स्क्वायर पीस को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये जो हमारा फैब्रिक है अंदर वाला, ये सीधा फैब्रिक है और ये वाला उल्टा फैब्रिक है। तो इसको इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे तिकोनी शेप में और इसे सेंटर क्लीच कर लेंगे। तो इस तरीके से इसको हम कट कर लेंगे सेंटर से। तो इस तरह से हमने इसे बीच में से कट कर लिया है। तो ये हमारे दो अलग सेपरेट पार्ट हो गए हैं। अब हमें जितनी पट्टी चाहिए अपनी डोरी के लिए उतना हम मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं एक इंच का मार्क लगाऊंगी। अगर आपको मोटी डोरी बनानी है तो आप इसे डेढ़ इंच पर मार्क लगा सकते हैं। इस तरीके से हम एक एक इंच का मार्क लगा लेंगे। अगर आपके पास एक इंच का स्केल है तो आप इस तरीके से स्केल रख के भी सीधी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरह से रखेंगे और ये लाइन इस तरह से ड्रॉ कर देंगे। तो ये एक मार्क हमारा ये हो गया, दो पट्टी हमारी ये निकल कर आ गई। इसी तरीके से हम ये दूसरी लाइन भी ड्रॉ कर लेंगे। अगर हमें ज़्यादा लंबी स्ट्रैप चाहिए तो इसी तरीके से हम मार्क करते जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सिर्फ ये दो लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। अब हम इसे यहाँ से कट कर लेंगे। ये जो हमारा अंदर वाला पार्ट है ये हमारा सीधा पार्ट है, तो यहाँ पर मैं इसे मार्क कर देती हूँ। ठीक है, इस तरीके से मार्क कर लेंगे ताकि पता रहे कि ये सीधी पट्टी है। अब ये जो हमारी सीधी सीधी पट्टी है, ठीक है, ऊपर की हम एक एक पट्टी को उठाएंगे। ये सीधी पट्टी है, यहाँ से ये सीधा पार्ट मैंने इस तरीके से लिया और इस पार्ट को यहाँ से उठाया, ये उल्टा है और ये नीचे वाला सीधा है। तो ये सीधे पार्ट को मैं इस पे इस तरीके से रखूंगी। तो हमें इस तरीके से स्टिच करना है। ये इतना पार्ट हमारा ऊपर चला जाएगा और ये स्टिच हमारी इस तरीके से यहाँ पर आएगी। तो मैं यहाँ पे मार्क कर देती हूँ। ठीक है, ये एल शेप में हमें लेना है। तो ये जो लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ करी है, हमें यहाँ इसके सेंटर से सिलाई को इस तरीके से लेकर आना है दूसरे सेंटर तक। तो जब हम इसको स्टिच करने के बाद इस तरीके से पलटेंगे तो ये हमारा सीधा सीधा पार्ट इस तरीके से आ जाएगा और ये हमारी पट्टी आपस में ज्वाइंट हो जाएगी। ये oreb patti की खास बात ये होती है कि इसमें स्ट्रेच पार्ट ज़्यादा होता है। मैं आपको इसे मशीन पे स्टिच करके बताती हूँ कि इसे किस तरीके से आपस में ज्वाइंट करना है। तो इस तरह से हम इन दोनों पार्टों को आपस में स्टिच करेंगे। ये जो क्रॉस वाली लाइन दिख रही है, यहाँ से स्टिच स्टार्ट करके दूसरी साइड में हमें लेके आना है।
जब हम इसे टर्न करेंगे तो ये इस तरीके से हमारी पट्टी जॉइंट हो जाएगी और दोनों सीधे पार्ट हमारे आ जाएंगे। और ये जो ऊपर से एक्स्ट्रा इसकी नोक निकल रही है इसको हम इस तरीके से कट कर देंगे। इसी तरह से हमें अपनी बाकी की पट्टी भी जॉइंट करनी है। ये सीधी पट्टी हमारी यहाँ जॉइंट का सीधा पार्ट आ रहा है तो इसको इस तरफ रखेंगे, ठीक है। ये पट्टी सीधी है हमारी और ये सीधी पट्टी है, इसको हमें इस तरीके से रखना है, ठीक है। तो ये हमारा सीधा सीधा पार्ट आपस में आ जाएगा। अब हमें डोरी बनानी है। डोरी बनाने के लिए हमें इसे फोल्ड करना पड़ेगा। तो ये सीधी साइड है, सीधी साइड को हम इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। ये जो हमारी ऊपर वाली साइड है यहाँ से हमें थोड़ा बड़ा गैप देना है ताकि हम आराम से अपनी पाइपिंग को निकाल सकें। यहाँ तो मैं यहाँ एक बार मार्क कर देती हूँ। इस तरह से हम सिलाई लेके आएंगे। ऊपर से बड़ी रखनी है हमें सिलाई और यहाँ नीचे आते आते अपनी पाइपिंग के हिसाब से हमें स्टिच लेना है। अब ये जो हमारे यहाँ पर जोड़ वाला पॉइंट आएगा, यहाँ पर आपको स्टिच को थोड़ा सा बड़ा लेना है क्योंकि यहाँ पर जॉइंट पार्ट होता है तो इसे पलटने में दिक्कत आती है। यहाँ से जॉइंट पे सिलाई को थोड़ा बड़ा कर लेना है। अब सिलाई लगाने के बाद, क्योंकि ये oreb patti है, जब हम इसको पलटते हैं तो इसके टाँके चटकते हैं, तो इसको एक बार इस तरीके से खींच के चटका लेंगे। इस तरीके से जब आप इसे चटकाएंगे तो ये आवाज़ आएगी और जब आप डोरी पलटते हैं तब भी इसी तरीके से आवाज़ आती है। तो इस तरीके से एक बार चटका के इस पर एक स्टिच और लगा लें। तो अब यहाँ पर हम इसे पट्टी को सीधा करेंगे, इसको डोरी बनाएंगे। तो डोरी बनाने के लिए पहले तो हम यहाँ से इसको थोड़ा सा पतला कर देंगे ताकि जब हम इसे पलटे तो दिक्कत ना आए। इस तरीके से यहाँ से इसे थोड़ा थोड़ा कट कर देंगे। इस पार्ट को भी इस तरीके से कट कर देंगे। यहाँ पर आप कोई भी सुई ले लीजिए और उसमें अगर पतला धागा है तो चार फोल्ड करके इसको इस तरीके से डाल लीजिए सुई में, और <clears throat> अगर मोटा धागा है तो सिंगल फोल्ड से भी आप कर सकते हैं। इस तरीके से यहाँ से इसे डालेंगे। अपने स्टिच के अंदर से हमें इसे लेना है। इस तरीके से इसमें इंसर्ट करेंगे और यहाँ से ये इस धागे के सेंटर में से इस तरीके से निकाल लेंगे। तो ये हमारे इसमें गांठ लग जाएगा। और अब हमें इसको इसके अंदर से उल्टी तरफ से, सीधी तरफ से नहीं डालना है, अदरवाइज़ ये आपके हाथ में चुभेगा। इस तरीके से इंसर्ट करना है और इस तरीके से इसमें डालते जाना है।
कॉटन है तो कॉटन को थोड़ा सा पलटने में दिक्कत होती है। अगर फैब्रिक स्मूथ है, सॉफ्ट है तो बहुत आसानी से आपकी डोरी बन जाती है, लेकिन कॉटन में थोड़ा दिक्कत आती है क्योंकि कॉटन हार्ड होता है। अभी जितना हमने यहाँ तक इसे किया है, अब हम इसे पहले फोर अंदर की तरफ निकाल लेंगे इसकी डोरी को। अगर इस तरीके से आपकी सुई बाहर आ जाए तो ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, इसको वापस इस तरीके से अंदर कर लें। ये अंदर हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो हमने यहाँ पर गांठ लगाई थी, ये पॉइंट हमारा मेन होता है। एक बार आप यहाँ से निकल गए तो आपकी डोरी बहुत आराम से निकल जाएगी, आपको ये गांठ में फंसना नहीं है, बहुत आराम से इसको अंदर की तरफ करना है। हल्के हाथ से इसको इस तरीके से निकालेंगे। ये हमारी अंदर हो गई गांठ, अब हमें इसको निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस तरीके से ये आ गई अंदर। अब इसे हम ऐसे निकालते जाएंगे, बहुत आराम से ये निकल जाती है। बस यहाँ नीचे आपको गांठ नहीं बनने देना है, यहाँ नीचे से ही क्लीन रखना है बिल्कुल। देखिए इस तरीके से हमारी ये डोरी निकलती जाएगी। यहाँ से धागे को इस तरीके से पकड़ लें। नीचे की तरफ ज़्यादा पार्ट को इकट्ठा ना करें, ज़्यादा इकट्ठा करेंगे तो ये गांठ लग जाएगी और फिर आपको दिक्कत आएगी। तो कम फैब्रिक ले, ऐसे धीरे धीरे खिसकाएं और ये एक ही साइड में आपको रखना है। बल एक ही साइड में रखेंगे तो आपकी डोरी बहुत आराम से खिसकेगी। ये देखिए हमारी डोरी निकल कर आ गई है। यहाँ पर मैंने वाइट थ्रेड यूज़ किया है, तो आप अपने मैचिंग का ही थ्रेड यूज़ करें फैब्रिक में। जहाँ पर ये आपका जॉइंट वाला पोर्शन आएगा, यहाँ पर आपको बहुत आराम से इसको निकालना है। अदर डोरी को आप अपने गले की बैक पर भी लगा सकते हैं, कुर्ती की साइड में भी लगा सकते हैं और आजकल पजामी में भी लग रही है डोरियाँ। लुप्स बनाने के काम भी आती है। तो आप इस तरीके से डोरी बना सकते हैं, बहुत ही आसान है बनाना। इस तरह से हमारी ये डोरी ऑलमोस्ट निकल कर आ चुकी है। तो जितना, जितनी मोटी डोरी आपको रखनी है उसके अकॉर्डिंग ही आपको डोरी का मेज़रमेंट लेना है। अगर आपको पतली बनानी है तो एक इंच काफ़ी है, और अगर थोड़ी सी थिक बनानी है, मोटी बनानी है तो आप डेढ़ इंच की पट्टी ले लें। डेढ़ इंच की पट्टी में काफ़ी अच्छी डोरी आ जाती है। ये एक्स्ट्रा कट कर लेंगे, यहाँ से भी हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं कि ये डोरी मेरी कितनी पतली निकलकर यहाँ पर आ गई है। इस तरह से आप भी अपनी डोरी बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। अभी के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।